हेलो दोस्तों, lakhaipurtv में आपका स्वागत है। मैं हूं लखैपुरी और आज मैं बताने वाला हूं आयुर्वेदिक औषधि नाग भस्म के बारे में। nag bhasma क्लासिकल आयुर्वेदिक मेडिसिन है जो सीसे या लेड से बनाया जाता है। लेड को आयुर्वेद में नाग भी कहते हैं, साँप वाला नाग नहीं। इसे प्रमेह, खासकर मधुमेह या डायबिटीज़, बार बार पेशाब आने, पेशाब कंट्रोल नहीं कर पाना, आँखों के रोग, गुल्म, एसिडिटी, लीवर स्प्लीन की बीमारी, ल्यूकोरिया, गण्डमाला, हर्निया और नपुंसकता जैसे रोगों में प्रयोग किया जाता है। तो आइए जानते हैं नाग भस्म के फ़ायदे और इस्तेमाल की पूरी डिटेल। नाग भस्म के बारे में पूरा बताने से पहले मैं कहना चाहूँगा कि अगर आप पहली बार हमारा चैनल देख रहे हैं या अब तक आपने अब तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब बटन पर क्लिक कर सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन या घंटा बटन का ज़रूर दबाइए ताकि नई वीडियो की नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल सके। नाग भस्म बनाने के लिए उत्तम क्वालिटी के लेड को कई तरह के प्रोसेस से शुद्ध करने के बाद भस्म बनाया जाता है, जो कि एक जटिल प्रक्रिया होती है। आम आदमी के लिए इसकी भस्म बनाना आसान नहीं है, इसीलिए इसकी चर्चा न कर जानते हैं इसके फ़ायदों के बारे में। नाग भस्म के औषधीय गुण: कफ, पित्त और वात तीनों दोषों पर इसका असर होता है। यह पाचक, बल वीर्य बढ़ाने वाली, शक्तिवर्धक, एंटी इन्फ्लेमेटरी, एंटी डायबिटिक जैसे कई तरह के गुणों से भरपूर है। नाग भस्म में दोनों तरह के चमत्कारी गुण होते हैं, जैसे बढ़े हुए धातुओं को घटाना और घटे हुए धातुओं को बढ़ाना। आइए अब जानते हैं नाग भस्म के फ़ायदे। पेट के रोग, भूख की कमी, एसिडिटी में या जठराग्नि को तेज कर भूख को बढ़ाती है। एसिडिटी में जब पेट में गर्मी और जलन हो, प्यास ज़्यादा लगती हो, बार बार उल्टी करने की इच्छा हो, तो ऐसी कंडीशन में नाग भस्म बेहद असरदार है। मधुमेह या डायबिटीज़ में, डायबिटीज़ और इससे रिलेटेड प्रॉब्लम में नाग भस्म बेहद असरदार है। इसे शिलाजीत के साथ लेने से तेज़ी से फ़ायदा होता है। कमज़ोरी दूर कर शारीरिक शक्ति को भी बढ़ाती है। डायबिटीज़ वाले मोटे थुलथुले व्यक्तियों के लिए यह बेहद असरदार है, पर डायबिटीज़ के दुबले पतले रोगियों को इसके साथ में यशद भस्म लेना चाहिए। हड्डी के रोगों में बोन मैरो कमज़ोर होने से जब हड्डी टेढ़ी होने लगती है और जोड़ों में दर्द होता हो तो नाग भस्म के इस्तेमाल से फ़ायदा होता है। बवासीर में, बादी बवासीर में नाग भस्म को दूसरी सहायक औषधियों के साथ लेने से फ़ायदा होता है।
मसल्स की कमज़ोरी में नाग भस्म मसल्स के लिए भी इफ़ेक्टिव है। अगर बहुत खाने पीने पर भी सेहत नहीं लगती और मसल्स कमज़ोर हों तो इसके इस्तेमाल से मसल्स में ब्लड फ्लो बढ़ता है और मसल्स मजबूत होते हैं। नपुंसकता या इम्पोटेंसी, नसों की कमज़ोरी, नर्व के बेजान होने से होने वाली नामर्दी या फिर अंडकोश की ग्रंथियों की कमज़ोर होने से होने वाली नामर्दी इससे दूर होती है। इसके लिए नाग भस्म 125 एम जी, शुद्ध शिलाजीत 125 एम जी और स्वर्ण भस्म 30 एम जी मिक्स कर शहद से लेना चाहिए। पुरुष यौन रोग और वीर्य विकारों में अधिक वीर्य स्राव होने से जब दिमाग कमज़ोर हो, कोई भी काम करने का मन नहीं करे और माइंड में तरह तरह के विचार आते हों तो इसको लेने से चमत्कारी लाभ मिलता है। ऐसी कंडीशन में नाग भस्म 125 एम जी, शुद्ध शिलाजीत 125 एम जी और परवाल पिष्टी 60 एम जी मिक्स कर सुबह शाम लेना चाहिए शहद के साथ। आँखों की बीमारियों के लिए आँख की हर तरह की प्रॉब्लम में नाग भस्म को त्रिफला घृत के साथ लेने से फ़ायदा होता है। गण्डमाला या गाइटर में गण्डमाला और ग्लैंड में भी नाग भस्म लेने से फ़ायदा होता है। इसके साथ में काचनार गुग्गुल भी लेना चाहिए। सूखी खांसी और फेफड़ों के रोगों में सूखी खांसी में नाग भस्म लेने से फ़ायदा होता है। 125 एम जी नाग भस्म को सितोपलादि चूर्ण के साथ शहद में मिक्स कर लेना चाहिए और वासारिष्ट भी पीना चाहिए। तपेदिक या ट्यूबरक्लोसिस होने पर नाग भस्म असरदार है। टीबी में इसे मुक्ता पिष्टी और च्यवनप्राश के साथ लेना चाहिए। जोड़ों का दर्द और आमवात में आमवात और जोड़ों के दर्द में इसे सौंठ के चूर्ण के साथ लेने से फ़ायदा होता है। आइए अब जानते हैं नाग भस्म की मात्रा और सेवन विधि। 125 मिलीग्राम सुबह शाम शहद या फिर रोगानुसार उचित अनुपान के साथ इसे लेना चाहिए। इसे डॉक्टर की सलाह से ही लेना चाहिए। गलत डोज होने पर नुकसान भी हो सकता है। डाबर, बैद्यनाथ जैसी आयुर्वेदिक कंपनियों का यह मिल जाता है। इसे आप आयुर्वेदिक दवा दुकान से या फिर ऑनलाइन भी खरीद सकते हैं।
lakhaipurtv असली आयुर्वेद।
यह तो हो गई नाग भस्म की जानकारी। अब आपकी बारी। अगर अब तक इस वीडियो को लाइक नहीं किया है तो लाइक कर दें। आपका लाइक he हमारे लिए काफ़ी इम्पोर्टेंट है। क्या मैं 1000 लाइक पा सकता हूं इस वीडियो के लिए? और शेयर कीजिए अगर दूसरे लोगों तक जानकारी को पहुंचाना चाहते हैं। नई वीडियो के लिए चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। वीडियो में दी गई जानकारी को पढ़ना चाहते हैं तो वीडियो की डिस्क्रिप्शन में इसका लिंक है ही। Thanks for watching. जय हिंद, जय आयुर्वेद।